नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? 24 जुलाई 2021 के daily the Hindu editorial discussion में आपका स्वागत है। देखते हैं आज कौन-कौन से इंपॉर्टेंट editorials डिस्कस करेंगे। वैसे चार ही इंपॉर्टेंट editorials हैं, आज सैटरडे है। मुझे पता है कि पिछले कुछ दिनों से मैंने एडिटोरियल बनाया नहीं और एडिटोरियल लेट भी बहुत आ रहा है, थोड़ा सा एडजस्ट करिए, सब कुछ चीज़ें धीरे धीरे टाइम पे आ जाएंगी। चेन्नई वर्जन में यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ, चेन्नई एडिशन। बहुत सारे लोग बोलोगे सर चेन्नई एडिशन को डिस्कस कर रहे हो, दिल्ली एडिशन करो। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, एडिटोरियल किसी भी एडिशन में सेम होते हैं, चाहे वो चेन्नई हो, चाहे वो दिल्ली हो, चाहे वो मुंबई हो, विशाखापट्टनम हो, कोई सा भी एडिशन हो। तो किसी भी एडिशन का आप एडिटोरियल पढ़ सकते हो। एडिटोरियल के आर्टिकल्स हमेशा कॉमन ही होते हैं। चार ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं आज और चार के चारों आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है sero survey template for the whole of India. इस पर्टिकुलर आर्टिकल में एक्चुअली में अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने जो सेरो प्रेवलेंस स्टडी करवाई है उसको एग्जाम्पल लेके चीजों को यहाँ पे समझाया गया है। अहमदाबाद का ये जो सेरो प्रेवलेंस सर्वे हुआ है इसमें क्या अच्छी चीजें थी और इसके बेसिस पे नेशनल बेसिस पे एक सेरो प्रेवलेंस सर्वे कैसे कराया जा सकता है, उसके लिए कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पे दिए हुए हैं। काफी बड़ा आर्टिकल है, इंपॉर्टेंट चीजें हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो डिस्कस करने वाले हैं वो है आपका Great Indian Bustard को लेके। देखिए recently Supreme Court of India ने इंटरवीन किया है Great Indian Bustard को बचाने के लिए। हार्डली केवल 200 Great Indian Bustard इंडिया में बची हुई हैं। होता यह कि गुजरात के और राजस्थान के इलाकों में जब ये उड़ती हैं ना, तो हवा में जो आपके पावर लाइन्स है उन पावर लाइन से टकरा जाती है और इन Great Indian bustards का कोई फ्रंटल विजन नहीं होता है, तो ये दूर से पावर लाइंस को आइडेंटिफाई नहीं कर सकती हैं। पास पहुंचने के बाद जब ये अपनी रेडियो वेव्स के थ्रू पावर लाइंस को आइडेंटिफाई करती हुई तब तक काफी देर हो चुकी होती, काफी बड़ी बर्ड्स होती हैं, लड़ जाती हैं उन पावर लाइन से। इसी रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने इनके प्रोटेक्शन के लिए बोला था कि जब तक इन अबव ग्राउंड पावर लाइंस को आप अंडरग्राउंड नहीं कर देते तब तक प्रॉपर birddiverters लगाए जाने चाहिए। इसके रिस्पेक्ट में विनीत सर ने आपके लिए ऑलरेडी एक वीडियो बनाई है, green energy projects threatens great Indian bustards. तो अगर आपने ये पर्टिकुलर वीडियो नहीं देखी है जाके, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं जाके, आपको काफी जानकारी और काफी आइडिया इस पर्टिकुलर न्यूज के बारे में इस पर्टिकुलर वीडियो में पता चल जाएगा जो विनीत सर आपके लिए ऑलरेडी रिकॉर्ड कर चुके हैं। ठीक है, हालांकि इस आर्टिकल को भी मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं ओवरऑल होलिस्टिक अंडरस्टैंडिंग के लिए, चार ही आर्टिकल्स हैं तो डिस्कस कर ही लेते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे द गंगा मैसेज। भाई देखिए इंडिया में अभी कल ही के करंट अफेयर्स में मैंने आपके साथ डिस्कस किया था कि गंगा में बहुत से पॉइंट्स पे माइक्रो प्लास्टिक पॉल्यूशन बहुत ज्यादा देखने को मिला है, तो उसी के रिस्पेक्ट में एडिटोरियल भी आया। जब भी इस प्रकार की कोई इंपॉर्टेंट न्यूज आती है जैसे micro plastic pollution in Ganga, this is actually a very important topic. तो अभी इसके रिस्पेक्ट में कल के करंट अफेयर्स में भी बात की, आज के एडिटोरियल में भी बात कर रहे हैं, तो आपका एक होलिस्टिक रिवीजन सा हो जाता है और प्लस एडिटोरियल्स में हमेशा कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन भी दी जाती है।
तो इस गंगा पॉल्यूशन को लेके, गंगा में जो माइक्रो प्लास्टिक पॉल्यूशन है ये कितना सीरियस है, क्या इस प्रकार के एग्जाम्पल्स हमको दुनिया भर में किसी और जगह पे भी मिलते हैं, इनको, इनके बेसिस पे हम अब तक की जो स्कीमें इंप्लीमेंट की गई हैं साफ सफाई की, उनको एसेस किस प्रकार से कर सकते हैं और आगे आने वाले समय में गंगा को और क्लीन करने के लिए क्या-क्या स्टेप्स लिए जा सकते हैं, इन सब चीजों के बारे में बहुत डिटेल में यहाँ पे बात की गई है। और नेक्स्ट बात करते हैं आपका रिटर्न टू ट्रबल्स। देखिए, एक नॉर्दर्न आयरलैंड का प्रोटोकॉल साइन हुआ था, किसके किसके बीच में, यूरोपियन यूनियन के बीच में और ब्रिटेन के बीच में। अभी इस प्रोटोकॉल में प्रॉब्लम्स आ रही हैं। क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं? पहले जो कस्टम चेक्स लगाए गए थे वो आयरलैंड के आइलैंड और ब्रिटेन के बीच में लगाए गए थे। अब ब्रिटेन इस प्रोटोकॉल को बदल करके इन कस्टम चेक्स को दो आयरलैंड कंट्रीज के बीच के बॉर्डर पे लगाना चाहता है। ये पूरा का पूरा मुद्दा क्या है, इसके ऊपर मैंने पहले भी वीडियोस बनाई है और आज भी बहुत ब्रीफ में चीजें आपको ढंग से समझाऊँगा। तो ये चार आर्टिकल्स हैं और ये चार के चार आर्टिकल्स हम लोग बहुत डिटेल में डिस्कस करेंगे। बट आगे जाने से पहले हम अपने मेंबर्स का स्वागत कर लेते हैं, देखते हैं हमको किसने किसने ज्वाइन किया। तो जतिन दुबे ने हमको ज्वाइन किया। जतिन दुबे का ये नाइन्थ मंथ है as a member. Welcome Jatin and thank you so much. जो लोग इतने लंबे समय से रिकरेंट मेंबर्स बने हुए हैं, they are definitely helpful towards my efforts. Thank you so much Jatin. फिर आयुष पोडार ने हमको ज्वाइन किया है। उसके बाद पी, अब इन्होंने सिर्फ अपना नाम पी ही लिखा हुआ है यहाँ पे, तो पी ने हमको ज्वाइन किया। फिर दीपक कुमार ने हमको ज्वाइन किया है। फिर आशुतोष कुमार ने हमको ज्वाइन किया। आशुतोष कुमार का ये सेकेंड मंथ है as a member. Welcome Ashutosh. उसके बाद, अ, द्वैपायन चैटर्जी ने हमको ज्वाइन किया है। फिर नंदिता का नाम तो मैं कल ले चुका हूं। तो हमको ज्वाइन करने वाले लोग आज कौन-कौन हैं? तो द्वैपायन चैटर्जी हैं, आशुतोष कुमार हैं, दीपक कुमार हैं, पी, अब इनका नाम पूरा लिखा नहीं है, पी लिखा हुआ है केवल, तो welcome P. Then Ayush Podar ने हमको ज्वाइन किया है और जतिन दुबे ने हमको ज्वाइन किया है। और special thanks to people who are joining recurrently, जैसे कि जतिन दुबे हैं ninth month as a member, Ashutosh Kumar second month as a member, so thank you so much for recurrently joining. Jatin Dubey, Ayush Podar, P, Deepak Kumar, Ashutosh Kumar and Dwaipayan Chatterjee. I welcome you all to my channel as a member. Thank you so much for the consistent support guys and girls. चलिए हम लोग शुरू करते हैं अपने आज के इस डिस्कशन को। वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा, अगर आप तक नहीं दबाया तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ। टेलीग्राम पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पे मैं एक दिन में किसी एक समय पे पिछले पूरे दिन के जो लेक्चर्स के अपडेट्स होते हैं उनके लिंक्स डाल देता हूं वहां पे। समय समय पे आपको पीडीएफ भी यहाँ पे मिल जाती है। Harshit Dwivedi dot com website पे डेली बेसिस पे आपको एडिटोरियल का, डेली करंट अफेयर्स का जस्ट अपलोडेड मिल जाएगा। वहां से उसको प्रिंट मार के पीडीएफ ऑफलाइन सेव कर सकते हैं अपने रेफरेंसेस के लिए। साथ साथ इंस्टाग्राम पे मैसेज करके अपने सवाल भी आप पूछ सकते हैं। तो पहला आर्टिकल पे शुरू करते हैं।
A sero survey template for the whole of India. The Ahmedabad case study is ideal to help track the threshold for herd immunity and aid evidence based policy making. क्या मतलब इसका पूरा का पूरा लॉजिक, इसको समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की यहाँ पे काफी तारीफ की जा रही है। क्यों तारीफ की जा रही है? क्योंकि अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने एक बहुत ही जबरदस्त सेरो प्रेवलेंस स्टडीज करवाई हैं। जून 2021 में सेरो प्रेवलेंस स्टडी करवाई गई थी और इसके जो रिजल्ट्स हैं वो रिसेंटली रिलीज हुए हैं। अब रिजल्ट से मालूम क्या पड़ता है? रिजल्ट से मालूम यह पड़ता है कि अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के अंदर जो भी इलाका पड़ता है, जिस भी पॉपुलेशन को यहाँ पे सैंपल किया गया है, उस सैंपलिंग के बेसिस पे पता चला है कि 81% 81% ऑफ द पॉपुलेशन सैंपल्ड में कोविड नाइनटीन की एंटीबॉडीज मिली हैं। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पे मेरे वर्ड्स को। कोविड नाइनटीन की दो प्रकार की एंटीबॉडीज होती हैं। एक तो होती है न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज, मतलब एक होती है आपकी नॉर्मल एंटीबॉडीज जिसको आप ह्यूमोरल एंटीबॉडीज भी बोलते हो, और एक सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी होती है जिसको आप न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज भी बोलते हो। अब ये जो सेरो प्रेवलेंस स्टडी करवाई गई है इसमें ह्यूमोरल एंटीबॉडीज के बारे में तो पता चल रहा है, बट सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी, ये जो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज है, इसके बारे में देखिए ज्यादा नहीं जानने को मिल रहा है। समझ गए? देखिए, कभी भी आप सेरो प्रेवलेंस स्टडी कराओगे तो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को चेक करना काफी मुश्किल हो जाता है, ठीक है ना। सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को चेक करना काफी मुश्किल हो जाता है। हाँ, नॉर्मल खून में जो एंटीबॉडी सेल्स हैं उनको पता करना फिर भी आसान होता है। ओके, दुनिया भर में जो कंट्रीज हैं उन्होंने क्या बोला है, ठीक है, some studies in other countries have shown that besides the antibodies there is a substantial proportion of infected people who will not show antibodies but will have cell mediated immunity. ठीक है ना, एक टी सेल इम्यूनिटी मैंने पहले आपको समझाया था, कुछ कुछ वैसा ही है ये है यहाँ पे ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी। तो दो प्रकार की इम्यूनिटी होती है, एक तो T cell immunity, cell mediated immunity कह लीजिए, और एक होती है आपकी एंटीबॉडी इम्यूनिटी। तो एंटीबॉडी इम्यूनिटी को पकड़ना फिर भी आसान होता है, टी सेल इम्यूनिटी को पकड़ पाना, टी सेल और ये जो सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी होती है इसको पकड़ पाना थोड़ा मुश्किल होता है। तो जब भी इस प्रकार की सेरो प्रेवलेंस सर्वे करवाई जाती है, इन सेरो प्रेवलेंस सर्वे से हम एंटीबॉडीज खून के अंदर की पकड़ लेते हैं, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी नहीं पकड़ पाते हैं। सिंपल बात है। तो जो सिर्फ एंटीबॉडी की सेरो प्रेवलेंस करवाई गई है, अहमदाबाद की पूरी पॉपुलेशन में 81% ऑफ द पॉपुलेशन सैंपल में ये एंटीबॉडीज मिली हैं। और ध्यान दीजिएगा, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी तो हमने चेक ही नहीं करी है। और अगर पहले राउंड्स ऑफ सेरो सर्वेलेंस की बात की जाए तो ऐसा बोला जा सकता है कि भाई ऐसा साइजेबल नंबर ऑफ लोग हो सकते हैं जिनमें सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी और एंटीबॉडीज दोनों होंगी, कुछ में सेल मीडिएटेड इम्यूनिटीज होंगी। और चूँकि हम सेरो सर्वेलेंस में ये जो सेरो सर्वेलेंस किया गया है अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा, इसमें हम लोग ये सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को नहीं पकड़ रहे हैं। तो हो सकता है कि 81% लोग इसमें एंटीबॉडीज पाई गई हैं, इसके अलावा 10 से 15% लोग और ऐसे हों जिनके अंदर सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी रही हो, लेकिन वो ऑब्वियसली बात है सेरो प्रेवलेंस में पकड़ में नहीं आएगा।
तो अगर हम एक रफ एस्टिमेट ले लें 10 से 15% लोगों का जिसके अंदर सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी थी, तो ओवरऑल अहमदाबाद में रहने वाले 90 टू 95% लोगों के अंदर इम्यूनिटी प्रोटेक्शन आ चुका है। और हर्ड इम्यूनिटी 60-70% या 80% बोली जाती है। तो अहमदाबाद के लिए आप कह सकते हो कि भाई ये हर्ड इम्यूनिटी के लेवल पे पहुंच चुका है। तो अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने जो सेरो सर्वेलेंस कराया है, पहली बात तो इसकी बहुत तारीफ की जा रही है। और इस सेरो सर्वेलेंस के बेसिस पे एंटीबॉडी कितने लोगों के शरीर में पाई गई, तो 81% लोगों के शरीर में पाई गई। इसमें हमने cell mediated antibody, cell mediated immunity को एसेस नहीं कर पाए, उसको एसेस कर पाना मुश्किल होता है। तो चूंकि सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को हमने एसेस नहीं किया है, तो हमने मान लिया कि एक्स्ट्रा 10 से 15% लोग सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी की वजह से बचे होंगे, तो ओवरऑल 90 से 95% लोगों के अंदर कोरोना के अगेंस्ट रेजिस्टेंस होगा। ओके, अब ये जो अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, इसकी जो सेरो सर्वेलेंस है, this is one of the most progressive sero surveillance till date. ठीक है, कोविड नाइनटीन कंट्रोल वर्क में रूटीन टेस्टिंग, ट्रेसिंग, आइसोलेशन, ये तो एक काम होता ही है, साथ साथ जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन सेरो सर्वेलेंस करवा पा रहे हैं वो अपने आप में बहुत बेहतरीन काम कर रहे हैं, और इसीलिए यहाँ पे अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन की काफी तारीफ की जा रही है। अब ये तो लोकल लेवल पे एक सेरो सर्वेलेंस कराया गया है, नेशनल लेवल पे सेरो सर्वेलेंस करवाने की जिम्मेदारी किसके पास है? तो भाई नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एपिडेमियोलॉजी, ये किसके अंदर काम करता है? Indian council of medical research के अंदर काम करता है। तो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एपिडेमियोलॉजी ने अब तक 4 राउंड करवा चुके हैं वो सेरो सर्वे की, जिनके बारे में हमने काफी एडिटोरियल और करंट अफेयर्स में पहले डिस्कस किया। फिर the council of scientific and national research CSIR ने भी एक नेशन वाइड सेरो सर्वे करवाया है। तो सेरो सर्वे पहले भी हुए हैं, ठीक है। अब अगर आप बात करो कर्नाटका की, केरला की, हरियाणा की, वेस्ट बंगाल की, ओडिशा, महाराष्ट्र, गुजरात, दिल्ली, तमिलनाडु, पंजाब, इन्होंने भी city wide population based sero surveys करवाए हैं। एक्चुअली में होता यह है कि जो पॉपुलेशन लेवल पे इम्यूनिटी है, जो थ्रेशोल्ड है, जो आप हर्ड इम्यूनिटी जिसको बोलते हो, इसको बेटर यही रहेगा कि आप आइसोलेटेड पॉकेट्स में कंडक्ट करवाओ, सिटी वाइज कंडक्ट करवाओ, ना कि नेशन वाइज डाटा निकालो। जैसे for example national institute of epidemiology ICMR ने जो नेशन वाइड सेरो सर्वे निकाला, उसमें हमारे सामने कुछ फिगर्स निकल के आए, भाई 60% 70% लोग हर्ड इम्यूनिटी पा चुके हैं, ये लोग कोरोना से आप कह सकते हो टच में आ चुके हैं। तो ये बताने की कोशिश की जा रही है कि अगर आप आइसोलेटेड पॉकेट्स में, अगर आप सिटी वाइज सेरो सर्वेलेंस कराते हो और उसके रिजल्ट्स के बेसिस पे आप कुछ स्टेप्स लेते हो तो वो ज्यादा इफेक्टिव है। देखिए यहां पे एग्जाम्पल कैसे दिया गया है। The threshold for herd or population level immunity is a local geographical phenomena wherein the population or herd is intermixing with each other and spreading the disease within itself. क्या है, मान लीजिए ये एक अलग लोकेलिटी, ये एक अलग लोकेलिटी।
अब इस अलग लोकेलिटी के अंदर जितने भी लोग हैं वो आपस में ज्यादा इंटरेक्ट कर रहे होंगे, इस अलग लोकेलिटी के लोग जितने भी लोग हैं वो आपस में ज्यादा इंटरेक्ट कर रहे होंगे। मान लो ये एक अलग शहर है, ये एक अलग शहर है, ये आपस में पास में है और इनके बीच में काफी सारा माइग्रेशन भी हो रहा है, बट फिर भी जिस स्पीड से इस शहर और इस शहर के बीच में लोग एक दूसरे को बदल रहे हैं उससे ज्यादा तेजी से आपस में बदल रहे हैं। इसका एग्जाम्पल यहाँ पे दो शहरों के माध्यम से दिया गया है। आप अहमदाबाद की बात कर लो, आप बड़ौदा की बात कर लो। तो मान लीजिए अहमदाबाद के अंदर लोगों की इंटरमिक्सिंग हो रही है, बड़ौदा के लोगों के अंदर इंटरमिक्सिंग हो रही है और अहमदाबाद से बड़ौदा लोग आते जाते भी रहते हैं, लेकिन आने जाने की वजह से, माइग्रेशन की वजह से अहमदाबाद और बड़ौदा के लोगों के बीच में जो भी इंटरमिक्सिंग हो रही है वो कम है उस इंटरमिक्सिंग के कंपेरिजन में जो कि अहमदाबाद के अंदर हो रही है और बड़ौदा के अंदर हो रही है। अब समझिए, मान लीजिए अहमदाबाद में सेरो प्रेवलेंस में, सेरो सर्वेलेंस में पता चला कि 80% है भाई एंटीबॉडी का लेवल और बड़ौदा में पता चला 20% है एंटीबॉडी का लेवल। तो ये बात बताने में कोई बहुत ज्यादा रॉकेट साइंस नहीं कि बड़ौदा के अंदर कोविड नाइनटीन और तेजी से फैलेगा, क्योंकि बड़ौदा के अंदर लोगों के यहाँ पे केवल 20% इम्यूनिटी लेवल्स आए हैं, मतलब अभी भी 80% वल्नरेबल लोग हैं, जबकि अहमदाबाद के अंदर अगर 80% लोगों के अंदर एंटीबॉडी आ गई है, सेल मीडिएटेड इम्यूनिटी को आप एक बार को भूल भी जाओ तो भी केवल 20% लोग वल्नरेबल हैं। तो ये बताना कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि बड़ौदा के अंदर कोरोना के फैलने के चांसेस ज्यादा है, क्योंकि बड़ौदा के अंदर अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इन्फेक्ट नहीं हुए। आप समझिए आप बात को, अगर आप बड़ौदा और अहमदाबाद के डाटा को मिला दो और मिला को बोलो कि 55% लोगों के अंदर आपकी एंटीबॉडीज हैं, तो फिगर आपका इंटरमिक्स हो जाएगा और ओवरऑल माइक्रो पिक्चर हमको नहीं दिख पाएगी। समझिए बात को, बहुत इंटरेस्टिंग चीज है ये। अहमदाबाद और बड़ौदा, अहमदाबाद के अंदर 80% लोगों के एंटीबॉडीज है, बड़ौदा के अंदर 20% लोगों के एंटीबॉडीज है। अभी इन दोनों का सेग्रीगेटेड फिगर ना देख के हम कंबाइंड फिगर देखें तो हो सकता है हमारे सामने कुछ इस प्रकार का फिगर आए कि 55% लोगों के अंदर एंटीबॉडीज है अहमदाबाद बड़ौदा के अंदर। तो आप किस हिसाब से सोचोगे? आप तो यही सोचोगे ना कि अहमदाबाद में भी 55% लोगों के अंदर एंटीबॉडीज हैं और बड़ौदा में भी हैं। तो अब 55% के हिसाब से आप डिसीजन लोगे अहमदाबाद के अंदर भी बड़ौदा के अंदर भी, लेकिन वो सही नहीं है, क्योंकि अगर आप अहमदाबाद और बड़ौदा के इंडिविजुअल फिगर्स देखते हैं 80% और 20% के, तो ये बात आपके लिए समझ पाना रॉकेट साइंस नहीं है कि बड़ौदा के अंदर इंटरवेंशन करने की ज्यादा जरूरत है। बड़ौदा में लोगों के इन्फेक्ट होने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, क्योंकि बड़ौदा में वल्नरेबल लोग बहुत ज्यादा हैं। At the same point of time Ahmedabad में उतनी जरूरत नहीं है, क्योंकि अहमदाबाद में ऑलरेडी 80-81% लोग इन्फेक्ट हो चुके हैं और उनके अंदर एंटीबॉडी आ चुकी है। तो चूंकि जब ज्यादा लोगों के अंदर एंटीबॉडी आ चुकी है तो वहां से ज्यादा इंटरवेंशन बड़ौदा की जरूरत है। इसीलिए ये जो आपकी नेशनल सेरो सर्वे कराई जा रही है, ये नेशनल सेरो सर्वे पूरे नेशन का हिसाब हमको देती है और पूरे नेशन के हिसाब से किसी एक स्टेट में, किसी एक सिटी में, किसी एक डिस्ट्रिक्ट में क्या हालात चल रहे हैं कोरोना के इन्फेक्शन के, वो हम पता नहीं कर पाते हैं। और अगर माइक्रो लेवल पे हम ये जान सकें कि कहां पे इन्फेक्शन ज्यादा फैला है और कहां पे इन्फेक्शन कम फैला है, तो माइक्रो लेवल पे हम चीजों का सॉल्यूशन भी निकाल सकते हैं।
अब जैसे कि अब आईसीएमआर ने जो भी सेरो सर्वेस कराए, तो अप्रैल 2020 में जो सेरो सर्वे हुआ था उसमें एंटीबॉडी लेवल 0.7% थे ओवरऑल आबादी के, और जून 2021 में जो सेरो सर्वे हुआ उसमें एंटीबॉडी लेवल 67% है पूरे देश की आबादी के। लेकिन ये 67% पूरे देश की आबादी के बता रहा है, तो भाई महाराष्ट्र में कितने, केरला में कितने, असम में कितने, आपका लक्षद्वीप में कितने, उत्तर प्रदेश में कितने, सेग्रीगेटेड डाटा नहीं पता चल पा रहा है। तो अब आप स्टेप्स केवल 67% के हिसाब से थोड़ा ना ले सकते हो भाई, आपको तो जगह टू जगह स्टेप्स लेने पड़ेंगे ना। भाई अहमदाबाद में ऑलरेडी 80% लोगों के अंदर एंटीबॉडी है, और मान लो बड़ौदा में 20% लोगों के अंदर है, तो बड़ौदा में कोरोना फैलने के ज्यादा चांसेस है, तो बड़ौदा में आपको मिशन मोड में स्टेप्स लेने हैं ताकि बड़ौदा में ज्यादा ना फैले। समझ गए आप बात को? अब ये जो एंटीबॉडी लेवल्स हैं किसी भी वजह से आ सकते हैं। वैसे तो देखा गया है कि जो 45 साल से ज्यादा के लोग हैं उनके अंदर एंटीबॉडीज दिख रही हैं, हेल्थ वर्कर्स के अंदर एंटीबॉडीज दिख रही हैं, वैक्सीनेटेड लोगों के अंदर एंटीबॉडीज दिख रही हैं। कुल मिला के बात समझिए, अगर आप ओवरऑल एंटीबॉडी लेवल्स की बात करोगे तो यूके में और यूनाइटेड स्टेट्स में वहां पे भी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे लोगों के अंदर ऑलरेडी एंटीबॉडीज हैं, बट फिर भी इन्फेक्शन का ब्रेकआउट देखने को मिला है। इंडिया में भी जो तीसरी वेव आएगी ना, वो तीसरी वेव हमको बड़ौदा जैसे शहरों में ज्यादा इंपैक्ट देगी। क्यों? यहां पे बस एक रिप्रेजेंटेटिव सैंपल दिया गया कि अगर बड़ौदा में सेरो प्रेवलेंस में या सेरो सर्वे में यह पता चला कि 20% लोगों के अंदर ही एंटीबॉडीज है, तो बाकी अस्सी परसेंट वल्नरेबल है। तो इन बाकी 80% लोगों के ऊपर ये जो आपका कोरोना वायरस है ज्यादा इंपैक्ट मार सकता है। तो अगर माइक्रो लेवल पे हम ये पता कर सके एरिया वाइज कि कहां पे ज्यादा इंटरवेंशन की जरूरत है, तो हम ज्यादा अच्छे स्टेप्स ले सकते हैं। इंडिया में आईसीएमआर की स्टडी के हिसाब से अर्बन इलाकों में जो एंटीबॉडी लेवल्स पाए गए हैं वो 69% है और रूरल इलाकों में जो एंटीबॉडी लेवल्स पाए गए हैं वो केवल 65% है। अभी ये भी बात सही है कि भाई देखिए जो हमारे रूरल इलाके हैं वहां पे इतनी ज्यादा ओवर क्राउडिंग नहीं है, इतने ज्यादा आप जैसे कि अर्बन इलाकों में बसों में भीड़ों में खचाखच भर के लोग जा रहे हैं, ट्रेनों में खचाखच भर के लोग जा रहे हैं, ये सब हमको रूरल इलाकों में कम देखने को मिलता है। लेकिन at the same point of time rural इलाकों में लोग सोशल डिस्टेंसिंग नहीं करते हैं, उस लेवल की अवेयरनेस नहीं है। अभी रिसेंटली मैं कानपुर और लखनऊ जैसे शहरों में गया तो वहां पे मैंने देखा भैया कि कोई भी मास्क लगाए ही नहीं है, बिना मास्क लगाए लोग घूम रहे हैं। तो ओवरऑल मतलब अब लखनऊ अर्बन इलाका है, लेकिन मैं थोड़ा गांव साइड भी गया था तो वहां पे मुझे देखने को देखा कि भाई लोगों ने ज्यादा मास्क पहने ही नहीं है, मतलब बिल्कुल ही नहीं पहने। इटावा साइड पे तो कोई दिखा ही नहीं मुझे मास्क पहने हुए। तो इस आर्टिकल में एक्चुअली में बस यही बताया गया है कि ओवरऑल ये जो सेरो सर्वेलेंस है ये सिटी वाइज होनी चाहिए, डिस्ट्रिक्ट वाइज होनी चाहिए, लोकलाइज्ड होनी चाहिए। जब ये सेरो सर्वेलेंस लोकलाइज्ड होगी तब हम चीजों को ज्यादा अच्छी तरीके से टैकल कर पाएंगे।
अगर हम बात करें दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर जैसे शहरों की, तो जिस प्रकार से अहमदाबाद में सेकेंड वेव बहुत खतरनाक तरीके से इंपैक्ट मार रही थी, उसी प्रकार से दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु जैसे शहरों में भी सेकेंड वेव खतरनाक तरीके से इंपैक्ट मांग रही थी। तो जिस प्रकार का सेरो सर्वेलेंस यहाँ पे अहमदाबाद म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने कराया है, इस प्रकार के सेरो सर्वेलेंस दिल्ली, मुंबई और बेंगलुरु जैसे शहरों में भी होने चाहिए। जो भी अर्बन लोकल बॉडीज हैं, राज्य की सरकारें हैं, उनको रैपिड और successive round of sero surveys conduct कराए जाने चाहिए, क्योंकि इन सेरो सर्वे के रिजल्ट के आधार पर लोकलाइज्ड रीजनल बेसिस पे आप स्टेप्स ले सकते हो। और सेरो सर्वेलेंस ज्यादा महँगा नहीं है। अगर आप एक पर्टिकुलर पर्सन पे सेरो सर्वेलेंस का टेस्ट कराते हो, मान लो पाँच सौ रुपए खर्चा आता है, तो पाँच हजार लोगों पे पच्चीस लाख रुपए खर्चा आएगा। तो अगर एक शहर में अगर आप पच्चीस हजार लोगों पे भी सेरो सर्वेलेंस करवाते हो तो खर्चा एक करोड़ पच्चीस लाख का है। आप शहर के लेवल पे ये जो अमाउंट है ये बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है, राज्य की सरकार के लेवल पे जो अमाउंट है बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है। खासकर जो हमारे सामने चैलेंज है वो इतना बड़ा है कोविड नाइनटीन का कि इस प्रकार के सेरो सर्वे में थोड़ा पैसा खत्म भी हो जाए तो भी वो वर्थ है, ठीक है ना, क्योंकि वो आगे की फ्यूचर प्लानिंग्स करने में बहुत ज्यादा यूजफुल होगा। Got it. Next article चलते हैं, empowering nature with biocentric jurisprudence. In a recent ruling, the Supreme Court of India has sought to move away from the anthropocentric basis of law. देखिए, Great Indian Bustard स्पेशीज की बात की जाए, ग्रेवली इंडेंजर्ड स्पेशीज है, इसके ऊपर ऑलरेडी विनीत सर ने एक वीडियो बनाई है जिसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगा, आप जाके उस पर्टिकुलर वीडियो को देख सकते हैं। तो ये जो Great Indian Bustard है ये हार्डली दो सौ बची है, ठीक है, और recently Supreme Court of India ने अपनी प्रोटेक्शन प्रोवाइड की इन Great Indian Bustard नाम की बर्ड्स को। ये जो M K Ranjit Singh and others versus Union of India and others वाला जो केस है, इसमें इस बारे में बातचीत हुई कि जो पावर प्रोजेक्ट की ओवरहेड लाइंस हैं राजस्थान में, गुजरात में, इनसे लड़के जो Great Indian bustards हैं मर रही हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि जब तक आप इन ओवरहेड केबल्स को अंडरग्राउंड पावर लाइंस पे नहीं बदल सकते तब तक आप बर्ड डाइवर्टर्स लगाइए। मतलब कि इन पावर लाइंस के आसपास बर्ड डाइवर्टर्स होने चाहिए ताकि बर्ड्स के डायरेक्शन को डाइवर्ट किया जा सके, ताकि वो बेफिजूल में इन पावर लाइन से लड़के मरे ना। तो ये जो ओवरहेड पावर लाइंस है ना, वो इन स्पेशीज ऑफ बर्ड्स के लिए खतरा बन चुकी हैं, बहुत सारे इनसे लड़ जाते हैं, मर जाते हैं। इस रिस्पेक्ट में मिनिस्ट्री ऑफ पावर ने एक एफिडेविट भी प्रेजेंट किया था पंद्रह मार्च दो हज़ार इक्कीस को, जिसमें यह बोला गया था कि ये जो Great Indian Bustard है इसके पास फ्रंटल विजन नहीं है, ठीक है ना। तो जैसे नॉर्मल आँखें होती है ना सामने, जिससे सामने की चीजें इंसान देख पाता है, उस प्रकार की आँखें इस Great Indian Bustard के पास नहीं है, इसलिए वो अपने सामने आने वाली पावर लाइंस को डिटेक्ट नहीं कर पाती हैं। प्लस ये बहुत हैवी बर्ड्स हैं, तो एकदम से मैनूवर कर पाना इनके लिए बहुत मुश्किल है, इसलिए ये पावर लाइंस के पास आ जाती हैं, तब तक इनको पता चलता है कि भाई पावर लाइन है यहाँ पे, उससे लड़ जाती हैं, मर जाती हैं। तो they are vulnerable to collision with power lines, और इस वल्नरेबिलिटी को हमें बदलने की जरूरत है। और यहाँ पे दो कंसेप्ट बताए जा रहे हैं। एक कंसेप्ट है Biocentrism, दूसरा कंसेप्ट है एंथ्रोपोसेंट्रिज्म। अब आपको समझना पड़ेगा कि Biocentrism और एंथ्रोपोसेंट्रिज्म में क्या फर्क है। देखिए, एंथ्रोपोसेंट्रिज्म का लॉजिक ये है कि भाई जो ह्यूमन बींग्स हैं, human being is the most important species on planet earth, और अर्थ के जितने भी रिसोर्सेज हैं उनको आप ह्यूमन बींग्स के बेनिफिट के लिए इस्तेमाल कर सकते हो, उनको एक्सप्लॉइट कर सकते हो। वहीं Biocentrism क्या बोलता है? Biocentrism ये बोलता है कि भाई नेचुरल एनवायरनमेंट के अपने कुछ राइट्स हैं और सिर्फ ह्यूमन उस राइट्स को, मतलब ह्यूमन अपने बेनिफिट के लिए उस राइट्स को अनसस्टेनेबल तरीके से एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, ये बिल्कुल भी सही नहीं। तो एंथ्रोपोसेंट्रिज्म क्या बोलता है कि भाई ह्यूमन बीइंग सबसे इंपॉर्टेंट स्पेशी है और ह्यूमन बीइंग अपने बेनिफिट के लिए सब कुछ एक्सप्लॉइट कर सकती है, सब कुछ बर्बाद कर सकती है। At the same time biocentrism उल्टा है, वो कहता है कि नहीं भाई नेचर के भी अपने नियम कानून है, जो नेचर है और उस नेचर में आपका बाकी स्पेशीज भी आ जाती हैं, चाहे वो प्लांट स्पेशीज हो चाहे वो एनिमल स्पेशीज हो, तो प्लांट और एनिमल स्पेशीज के भी पास अपने खुद के राइट्स हैं। तो ह्यूमन बींग्स एंथ्रोपोसेंट्रिज्म के चलते अगर सब कुछ बर्बाद कर रहे हैं तो वो जस्टिफाइड नहीं है according to the definition of biocentrism. तो Biocentrism और एंथ्रोपोसेंट्रिज्म ये दो बहुत कॉन्ट्रेरी व्यू पॉइंट्स हैं। एंथ्रोपोसेंट्रिज्म में ह्यूमंस पे बहुत ज्यादा सेंटर किया जाता है और Biocentrism में नेचर को भी इंपॉर्टेंस दी जाती है। समझ गए आप बात को? और आज की डेट में जिस प्रकार का कैपिटल डेवलपमेंट हो रहा है, जिस प्रकार का इंडस्ट्रियलाइजेशन चल रहा है, एंथ्रोपोसेंट्रिज्म को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जा रही है। और एंथ्रोपोसेंट्रिज्म का एक बड़ा जबरदस्त केस यहाँ पे बताया गया है स्नेल डार्टर के फॉर्म में। ये स्नेल डार्टर वैसे तो एग्जाम्स के रिस्पेक्ट से आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं, बट मैं समझा देता हूं। एक्चुअली में हुआ ये 1973 में यूनिवर्सिटी ऑफ टेनेसी के एक बायोलॉजिस्ट थे डेविड एटनियर, उन्होंने लिटिल टेनेसी जो रिवर है यूएसए में, वहां पे एक स्पेशीज देखी फिश की जिसका नाम था स्नेल डार्टर। अब एटनियर ने यह बताया कि जो स्नेल डार्टर है ये इंडेंजर्ड स्पेशीज है। तो ये जो टेलिको रिजर्वायर प्रोजेक्ट बन रहा था इस लिटिल टेनेसी रिवर में, तो एटनियर ने बोला कि आपको इस टेलिको रिजर्वायर प्रोजेक्ट को बंद करना पड़ेगा। अगर आप इस प्रोजेक्ट को बंद नहीं करोगे तो ये जो फिश स्पेसी है स्नेल डार्टर, इसको बहुत ज्यादा नुकसान होगा। तो इसके लिए एक लॉ सूट फाइल हुआ और फाइनली वो जो लॉ सूट था वो यूएस की सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा। जो यूएस की सुप्रीम कोर्ट है उसने Tennessee Valley Authority versus Hill में एक डिसीजन दिया। डिसीजन क्या दिया कि यूएस का जो नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी एक्ट है उसमें स्नेल डार्टर को एक प्रोटेक्टेड स्पेशीज बताया गया। तो चूंकि यूएस का नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी एक्ट जो कि यूएस की कांग्रेस ने पास किया है, अगर इन्होंने खुद ही स्नेल डार्टर को एक प्रोटेक्टेड स्पेशीज बताया है तो कोई भी प्रोजेक्ट जो कि स्नेल डार्टर को नुकसान पहुंचाता है वो अलाउ नहीं किया जा सकता। अब जैसे ही यूएस की कांग्रेस को यह पता चला कि हमारे नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी एक्ट में स्नेल डार्टर को जोड़ने की वजह से हमारा ये टेलिको रिजर्वायर प्रोजेक्ट खतरे में आ रहा है, तो उन्होंने अमेंडमेंट किया कांग्रेस ने और नेशनल एनवायरमेंटल पॉलिसी एक्ट के अंदर जो प्रोटेक्टेड स्पेशीज थी उसमें से स्नेल डार्टर को निकाल दिया।
मतलब सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग को नलीफाई करने के लिए जो पहले प्रोटेक्शन स्नेल डार्टर को दी जा रही थी वो प्रोटेक्शन दी ही नहीं गई। टेलिको प्रोजेक्ट चलता रहा और साथ साथ स्नेल डार्टर फिश को जो नुकसान पहुंचता था वो पहुंचता रहा और वो पहुंच रहा है। तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि भाई ह्यूमन प्रोजेक्ट्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई और एक नेचर की स्पेशी स्नेल डार्टर को यहाँ पे नुकसान पहुंचाया गया। तो ये किस चीज के सिद्धांत को प्रोमुलगेट कर रहा है? ये एंथ्रोपोसेंट्रिज्म के सिद्धांत को प्रोमुलगेट कर रहा है। और ऐसे बहुत से एग्जाम्पल्स आपको मिलेंगे पूरी दुनिया भर में। लगभग 50 साल पहले आपको अफ्रीका में साढ़े चार लाख लॉयंस मिलेंगे, आज की डेट में केवल 20,000 बचे हैं। मोनोकल्चर फार्मिंग हो रही है बोर्नियो में, सुमात्रा में, जिसके चलते ओरांगुटन्स बिल्कुल एक्सटिंक्ट हो गए हैं, ठीक है ना। राइनोस की हंटिंग करी जाती है उनके हॉर्न्स के लिए। ओवरऑल मदागास्कर में 15 से 20 स्पेशीज ऑफ लंगूर्स पिछले 2000 सालों में एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं। International union for conservation of nature की अगर बात माने तो 37,400 स्पेशीज पूरी दुनिया में ग्रेवली इंडेंजर्ड की लिस्ट में आ गई हैं और ये लिस्ट बढ़ती जा रही है। और ये सब क्यों हो रहा है? ये सब बहुत सिंपल सी बात है, इसलिए बोल हो रहा है क्योंकि भाई ह्यूमंस बहुत अनसस्टेनेबल तरीके से एक्सप्लॉयटेशन कर रहे हैं और एंथ्रोपोसेंट्रिज्म का सिद्धांत इनडायरेक्टली चल रहा है। ह्यूमन मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात चलती है, Biocentrism को लाने की बात चलती है, बट कोई एक्चुअली में लेके आता नहीं है। बस यहाँ पे बेहिसाब बेसुध डेवलपमेंट होता ही जा रहा है, होता ही जा रहा है और उसके चीजें, उसके चलते बहुत सारी स्पीशीज यहाँ पे एलिमिनेट भी होती जा रही हैं। अब इसके रिस्पेक्ट में किया क्या जा सकता है? क्या पूरे देश में, दुनिया में कुछ किया गया? इंडिया में क्या किया गया? तो देखिए, इंडिया में अगर आप इको कंजर्वेशन की बात करो तो भारतीय संविधान की बात करो तो नो डाउट भारतीय संविधान में ह्यूमन बींग्स के कुछ राइट्स दिए गए हैं, लेकिन ह्यूमन बींग्स किस हद तक एनवायरनमेंट को नुकसान पहुंचा सकते हैं, उसमें इंटरफेयर कर सकते हैं, इसके बारे में कोई क्लियर कट प्रोविजन लिखा नहीं है। But thanks to our judiciary, हमारी सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल ने इंटरवीन करके ऐसे बहुत से प्रोग्रेसिव डिसीजंस दिए हैं जिसके बेसिस पे ह्यूमन बींग्स का जो एक्सेसिव इंटरफेरेंस है ना हमारे नेचर में, इसको कहीं ना कहीं चेक किया गया। आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में ह्यूमन बींग्स की लाइफ के साथ साथ जो हमारी नेचुरल एंटिटीज हैं, जैसे कि हमारी नदियां हैं, जो हमारी फ्लोरल और फॉनल डाइवर्सिटी है, इसको बचाने की भी बात की गई है। और इस प्रकार की जो नियम कानून है वो केवल इंडिया में ही नहीं, अगर आप देखो तो सितंबर 2008 में इक्वेडर पहली कंट्री बना दुनिया की जिसने राइट्स ऑफ नेचर को अपने संविधान में जोड़ा। बोलीविया ने भी राइट्स ऑफ नेचर लॉस को अपने संविधान में जोड़ा बाद में। फिर नवंबर 2010 में पिट्सबर्ग नाम का जो शहर है पेंसिल्वानिया स्टेट यूएसए में, वहां पे उन्होंने राइट ऑफ नेचर को रिकॉग्नाइज किया। तो राइट्स ऑफ नेचर्स को अब धीरे-धीरे करके दुनिया भर में रिकॉग्नाइज किया जा रहा है। और हमारी भारत सरकार ने या भारत के संविधान ने तो सीधे-सीधे राइट ऑफ नेचर को नहीं प्रोटेक्ट किया है, क्योंकि रीजन बीइंग 1950 के लगभग जब संविधान प्रोमुलगेट हो रहा था उस समय पे नेचर को इतना खतरा था नहीं। नेचर को जो खतरा है वो नाइनटीन सेवेंटीज, नाइनटीन एटीज में आया था। डेफिनेटली अगर बहुत बुरे हालात उस समय नेचर के प्रति होते तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल फादर्स सीधे-सीधे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एनवायरमेंटल लॉज डालते, लेकिन फिर भी हमारे कॉन्स्टिट्यूशनल फादर्स ने इस हद तक एनवायरमेंट से रिलेटेड प्रोविजंस को इंसर्ट किया है हमारे संविधान में कि आज की डेट में जुडिशरी उनको इंटरप्रेट करके ह्यूमंस के एक्सेसिव इंटरफेरेंस को एनवायरमेंट में रोकने की और चेक करने की कोशिश जरूर कर रही है। तो नियम कानून बनाए जा रहे हैं डेफिनेटली नेचर को बढ़ाने के लिए, बचाने के लिए जुडिशरी और दुनिया भर की सरकारें कुछ स्टेप्स ले रही हैं, बट वो स्टेप्स इनफ नहीं है, वो स्टेप्स बहुत धीमे हैं, उनको एक मिशन मोड में इंप्लीमेंट करने की जरूरत है और मिशन मोड में वो इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहे हैं, बस फर्क ये है। नेक्स्ट बात करते हैं the Ganga's message, India must take its laws on waste seriously to stop microplastic pollution. क्या बताया जा रहा है भाई? देखिए, महात्मा गांधी जी ने एक बार बोला कि गंगा एक ऐसी नदी है जिसने भारत में आने वाली सारी सिविलाइजेशंस को देखा है, लेकिन अब प्रॉब्लम यह हो गई कि गंगा जी में सिर्फ कचरा ही फेंका जा रहा है, sewage, solid waste, industrial effluents, इस प्रकार का जो कचरा है, पट्टी, ये सब आपका गंगा नदी में फेंका जाता है। तो ये बड़ा डिप्रेसिंग है कि आज की डेट में ये जो मॉडर्न डे स्काउर्ज है माइक्रोप्लास्टिक्स, ये पाई गई है रिसेंटली अभी गंगा नदी में। सबसे ज्यादा इसका कंसंट्रेशन पाया गया वाराणसी में और कानपुर में, उसके बाद हैदराबाद, हाँ सॉरी हरिद्वार में भी इसका कंसंट्रेशन पाया गया। अभी इस लेवल के plastic filaments, fibres, fragments, microbeads का पाया जाना गंगा नदी में, this is actually not a very good sign. ठीक है, यहाँ पे डेली मर्रा की चीजें जो ब्रेक डाउन होके पहुँच गई, जैसे कि आपके घरों में जो चीजें इस्तेमाल होती हैं प्लास्टिक्स की, वो प्लास्टिक्स की चीजें ब्रेक डाउन हो होके हो होके गंगा नदी में पहुँची हैं। तो टायर के टुकड़े, आपके clothing, food packaging bags, cosmetics with microbeads, garland covers, इस प्रकार का म्यूनिसिपल वेस्ट बड़ी अच्छी खासी साइजेबल क्वालिटी में अच्छा खासा पहुँचा हुआ है गंगा के अंदर। और यहाँ पे माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स भी बहुत मिले, वो जो कि 300 माइक्रोमीटर्स टू 5 मिलीमीटर्स के होते हैं, जो कि एक नॉर्मल ह्यूमन आई को विजिबल नहीं होंगे। अब इतना पॉल्यूशन गंगा का, इस बात को ध्यान में रखते हुए कि ऑलरेडी भारत की सरकार जो एनडीए गवर्नमेंट है वो स्वच्छ भारत मिशन चला रही सॉलिड वेस्ट को डील करने के लिए, और नमामि गंगे प्रोग्राम चला रही गंगा को साफ करने के लिए, इन दो प्रोग्राम्स के चलने के बावजूद अगर गंगा नदी में इतना ज्यादा पॉल्यूशन हो रहा है, then definitely it is a matter of concern. वैसे तो देखा जाए तो प्रधानमंत्री मोदी जी जब से पावर में आए हैं 2014 से वो नदियों को साफ करने के लिए एक प्रॉपर आप कह सकते हैं मिशन मोड में काम कर रहे हैं। दिसंबर 2020 में भी एक रिवर क्लीनअप का यहाँ पे मिशन चलाया था मोदी जी ने, ठीक है। लेकिन उसके बाद भी अगर आप देखोगे तो ऑफिशियल डाटा ये बताता है कि 97 टाउन्स जो कि गंगा नदी के किनारे हैं वो लगभग 750 मिलियन लीटर्स यानी 75 करोड़ लीटर्स ऑफ अनट्रीटेड सीवेज एक दिन में नदी में फेंक रहे हैं। और इसके लिए एक एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट गुरुदास अग्रवाल ने फास्टिंग भी की थी 2018 में सरकार का ध्यान लाने के लिए। फास्टिंग करते करते इनकी मृत्यु भी हो गई, तब भी सरकार ने ज्यादा कुछ अब तक किया नहीं है।
अब ऐसा नहीं है कि जो माइक्रो प्लास्टिक पॉल्यूशन है वो केवल गंगा में पाया जाता है, दुनिया भर के बहुत से रिमोट इकोसिस्टम्स में, for example Mount Everest, Arctic snow, Icelandic glaciers, French Pyrenees और मेरियाना ट्रेंच की डेप्थ तक भी माइक्रोप्लास्टिक्स पहुंच गए। मतलब कुल मिला के ये जो माइक्रोप्लास्टिक्स का यूजेज है ना, ये हमारी जिंदगी के हर फैसेट में इन्वॉल्व हो चुका है। और जिस स्पीड से प्लास्टिक बनाया जाता है उसको प्रोसेस करने की कैपेबिलिटी उससे बहुत कम है। तो जितनी एक सरकार की प्लास्टिक्स को प्रोसेस करने की कैपेबिलिटी, उससे ज्यादा स्पीड पे प्लास्टिक का प्रोडक्शन हो रहा है। तो सरकारें ज्यादा कलेक्ट और मैनेज नहीं कर पा रही हैं इस वेस्ट को। सक्सेसिव गवर्नमेंट्स ने वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स जरूर बनवाए हैं, लेकिन इनका इंप्लीमेंटेशन काफी मुश्किल हो रहा है। हमारी भारत सरकार ने भी भाई प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स को स्ट्रॉन्ग किया है, सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स भी अच्छे खासे बनाए गए, लेकिन सिंगल यूज प्लास्टिक्स को अभी भी हम पूरी तरीके से खत्म नहीं कर पा रहे हैं। वेस्ट सेग्रीगेशन, लेबल्स रिसाइकल करना पैकेजिंग पे, एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी को लेके आना, ये सब चीजें अभी भी मिशन मोड में इंप्लीमेंट नहीं हो रही हैं। और जब तक आप इसको मिशन मोड में इंप्लीमेंट नहीं करोगे तब तक इस प्लास्टिक प्रॉब्लम से इजाद पा पाना बहुत मुश्किल है। यहाँ पे जो एक बहुत जबरदस्त स्टेप बताया जा रहा है वो ये बताया जा रहा है कि जैसे ओजोन लेयर डिप्लीशन को एड्रेस करने के लिए जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल बनाया गया था, वियना कन्वेंशन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, कुछ इस प्रकार का एक प्रोटोकॉल ही अब प्लास्टिक वेस्ट को टैकल करने के लिए बनाने की जरूरत है। इंटरनेशनल लेवल पे यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट की जरूरत है। अगर आप इंटरनेशनल लेवल पे इन्वॉल्व नहीं होके इस इशू को सॉल्व कर नहीं करते हो मिशन मोड में, तो ये इशू आगे और सीवियर होता चला जाएगा। तो जिस प्रकार से पेरिस, अब देखिए मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में बोलूंगा पेरिस एग्रीमेंट से ज्यादा इफेक्टिव है। पेरिस एग्रीमेंट में सबने इंटेंडेड नेशनली डिटरमिन्ड कंट्रीब्यूशन दिए, अपनी अपनी तरफ से वॉलंटरी टारगेट्स दे रखे हैं, लेकिन कितने लोग वॉलंटरी टारगेट पूरा कर रहे हैं उसका कुछ पता नहीं। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, वियना कन्वेंशन, ये एक बाइंडिंग टारगेट था जिसके बेसिस पे मिशन मोड पे ओजोन लेयर डिप्लीशन की प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया गया, टैकल किया गया। कुछ इस प्रकार का हमें माइक्रोप्लास्टिक पॉल्यूशन में भी करने की जरूरत है, इससे पहले कि पॉल्यूशन की प्रॉब्लम एक लिमिट ना क्रॉस कर जाए। एक्चुअली में लिमिट क्रॉस कर चुकी है। अब इट इज हाई टाइम कि माइक्रोप्लास्टिक पॉल्यूशन के लिए सब लोग इन्वॉल्व होकर कुछ ना कुछ यूजफुल और प्रोएक्टिव करें। नेक्स्ट बात करते हैं return to troubles. Brexit was never going to be easy and should not compromise the Good Friday Agreement. 1998 का जो गुड फ्राइडे एग्रीमेंट है, जिसने आयरलैंड में दो अलग अलग बॉर्डर्स, मतलब एक बॉर्डर बना दिया है, ठीक है ना, आपका रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड एक अलग कंट्री बन गया और नॉर्दर्न आयरलैंड ब्रिटेन का हिस्सा बन गया। उसके चलते थोड़ा बहुत पीस आ गया, लेकिन ये पीस खतरे में आ गया है ब्रेग्जिट के चलते। नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल हुआ था as a part of Brexit agreement, किसके किसके बीच में? लंदन के बीच में और ब्रुसेल्स। लंदन मतलब यूके की कैपिटल और ब्रुसेल्स मतलब ईयू की कैपिटल। अब इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट में हुआ क्या? इस पर्टिकुलर एग्रीमेंट में हुआ ये कि यहां देखिए, अगर आप इस पर्टिकुलर फिगर को देखो, इससे आपको थोड़ा ज्यादा जानकारी लगेगी। ये जो ग्रीन ग्रीन में हिस्सा आपको दिख रहा है, दिस इज कंप्लीटली यूके, और यहां पे आपको एक बॉर्डर नजर आ रहा है जहां पे मैं यहां पे कर्सर घुमा रहा हूं, ओके, थोड़ा सा मैं अलग कलर में घुमाता हूँ, आपको ज्यादा क्लियर नजर आएगा, ठीक है। तो ये देखिए, यहाँ पे जो लाल रंग का मैं आपको बॉर्डर घुमाता दिखा रहा हूँ ना, this is actually a border between Northern Ireland and Ireland. ये जो आयरलैंड है ये ईयू का हिस्सा है और ये जो नॉर्दर्न आयरलैंड है वो यूके का हिस्सा है। अब जब नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल साइन हुआ तो हुआ ये कि भाई जो कस्टम चेक्स लगाए गए ना वो यहाँ लगाए गए, मतलब कि यूके से अगर कोई सामान बन के जाता है नॉर्दर्न आयरलैंड्स में तो उसके ऊपर कस्टम चेक होगा, बट इस नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में कोई भी कस्टम चेक नहीं बनाए गए। अब इसके चलते हुआ ये कि नॉर्दर्न आयरलैंड में दो तबके थे। एक तबका ये था जो कि ये चाहता है कि नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड कंबाइन होकर एक अलग कंट्री बन जाए और नॉर्दर्न आयरलैंड यूके से अलग हो जाए। एक तबका ऐसा है नॉर्दर्न आयरलैंड का जो कि यूके के साथ जुड़ा रहना चाहता है। अब ये जो पहला प्रोटोकॉल निकल के आया है, इस पहले प्रोटोकॉल के चलते हुआ ये है कि नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरलैंड के बीच में कोई भी कस्टम बाउंड्री नहीं बनाई गई है। जो भी कस्टम बाउंड्री है वो यूके मेनलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड के बीच में बनाई गई है। उसके चलते यूके के जो ट्रेडर्स हैं, एक्सपोर्टर हैं, इंपोर्टर हैं, इनको खासा परेशानी हो रही है गुड्स को इंपोर्ट एक्सपोर्ट करने में नॉर्दर्न आयरलैंड से। प्लस अब आप समझो, जो अभी के लिए नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल बना है वो यूके के बीच में कस्टम बॉर्डर स्थापित कर रहा है, मतलब यूके मेनलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड जो कि यूके का ही पार्ट है उसके बीच में कस्टम बॉर्डर स्थापित कर रहा है, और नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में कुछ भी नहीं है। तो इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि नॉर्दर्न आयरलैंड आपका इंग्लैंड से अलग हो गया। और सीधी बात यह है कि इंग्लैंड कस्टम चेक यहाँ पे इंस्टॉल करना चाहता है, नहीं तो फिर ब्रेग्जिट का कोई मतलब ही नहीं रहेगा। फिर तो क्या होगा कि नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरलैंड को आप एक ही मान लोगे। अब ये जो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड है ये एक अलग कंट्री है, ये यूरोपियन यूनियन का पार्ट है। अब अगर आयरलैंड यूरोपियन यूनियन का पार्ट रहता है और यूके के मार्केट का एक्सेस चाहिए तो बाकी EU countries Ireland, Republic of Ireland में अपना सामान भेजेंगे और वहाँ से सामान इंग्लैंड में पहुँच जाएगा। तो कहीं ना कहीं कोई कस्टम चेक चाहिए। अभी के लिए कस्टम चेक किसके बीच में बनाया गया है? नॉर्दर्न आयरलैंड और इंग्लैंड मेनलैंड के बीच में। लेकिन दोनों तो एक ही कंट्रीज हैं, तो इनके बीच में ही आप कस्टम चेक बना दोगे तो प्रॉब्लम हो जाएगी। कल की डेट में नॉर्दर्न आयरलैंड के लोग बोलेंगे कि हम रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से मिल रहे हैं। तो अब यूके क्या चाह रहा है? अब यूके यूरोपियन यूनियन के साथ फिर से निगोशिएशन करके चाहता यह है कि ये जो कस्टम चेक है वो यहाँ से हटा के, मतलब ये जो आपका नॉर्दर्न आयरलैंड और यूके मेनलैंड के बीच में कस्टम चेक बनाए गए हैं, यहाँ से हटा के कस्टम चेक यहाँ लगा दे, नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में लगा दे। अब अगर कस्टम चेक नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में लग जाते हैं तो जो गुड फ्राइडे एग्रीमेंट है ना 1998 का, ये खतरे में आ जाएगा। ये जो पीस एग्रीमेंट है ये खतरे में आ जाएगा। नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के जो लोगों की एथनिसिटी है, उनके जो कॉम्प्लेक्स फैमिली, फैमिली रिलेशन है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। तो अगर एक कस्टम बॉर्डर नॉर्दर्न आयरलैंड और बाकी रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में आ जाता है तो जो गुड फ्राइडे पीस एग्रीमेंट है ये खतरे में आ जाएगा। इतना लंबा जो वायलेंस का पीरियड रहा है आयरलैंड में वो फिर से शुरू हो सकता है। तो ओवरऑल इंग्लैंड यहाँ पे फंस गया है। इंग्लैंड को समझ में नहीं आ रहा कि कस्टम चेक कैसे लगाए।
प्लस ये नॉर्दर्न आयरलैंड जो प्रोटोकॉल है इसका सेक्शन 16 ये बोलता है कि कोई भी पार्टी, कोई भी पार्टी यहां पे इस पर्टिकुलर प्रोटोकॉल को वायलेट कर सकती है। मतलब कि कुल मिला के बात यह है कि कस्टम चेक लगाएं तो लगाए कहां। समझिए कस्टम, अब आप में से कुछ लोग बोलोगे कि कस्टम चेक लगाना जरूरी क्यों है? जरूरी इसलिए है क्योंकि अगर आप नॉर्दर्न आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में, हालांकि नॉर्दर्न आयरलैंड इंग्लैंड का ही पार्ट है, बट इस पर्टिकुलर समुंदर से, मैं थोड़ा इसको मिटा देता हूं, थोड़ा और क्लियर हो जाएगी चीजें। यहां देखिए, ये नॉर्दर्न आयरलैंड इंग्लैंड का पार्ट है, ठीक है भाई। अब नॉर्दर्न आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में ट्रेड में कोई भी रिस्ट्रिक्शंस नहीं होनी चाहिए, किसी भी प्रकार का कस्टम चेक नहीं होना चाहिए, ठीक है भाई। तो इंग्लैंड का अगर बाकी यूरोपियन यूनियन के साथ कस्टम चेक करना है तो भाई बॉर्डर कंट्रोल यहां लगाना पड़ेगा, सिंपल बात है, बॉर्डर कंट्रोल यहां लगाना पड़ेगा। बट अगर आप बॉर्डर कंट्रोल यहां लगा देते हो तो नॉर्दर्न आयरलैंड और आयरलैंड के बीच में जो गुड फ्राइडे एग्रीमेंट हुआ है वो वायलेट हो जाएगा, पीस यहां पे डिस्टर्ब हो सकता है, लड़ाई यहां फिर से शुरू हो सकती है। और मान लो आप नॉर्दर्न आयरलैंड और रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड के बीच में कोई भी कस्टम चेक नहीं लगाओगे तो फिर होगा क्या कि यूरोपियन यूनियन की बाकी कंट्रीज नीदरलैंड, बेल्जियम, वो सामान रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड भेजेंगी, वो रिपब्लिक ऑफ आयरलैंड से नॉर्दर्न आयरलैंड आएगा और इंग्लैंड के मार्केट से पहुंच जाएगा। फिर ब्रेग्जिट का मतलब ही क्या रह गया जब मार्केट का एक्सेस बिना कस्टम ड्यूटी को हो जाए इंग्लैंड के यूरोपियन यूनियन को। तो इसीलिए ये जो ब्रेग्जिट का मुद्दा था ये इंग्लैंड को काफी परेशान करने वाला था, बोरिस जॉनसन को काफी परेशान करने वाला था और वो ऑलरेडी परेशान कर रहा है। तो ये पूरा का पूरा एक ब्रीफ मैंने आपको यहाँ पे एक्सप्लेनेशन दिया है। आई होप आपको चीजें समझ में आ गई हो। आप थ्योरी पढ़ सकते हो, उससे आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी। So thank you for watching friends. I hope आपको ये डिस्कशन यूजफुल लगा हो। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा, अपने व्यू पॉइंट नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर दे सकते हैं। मैं वीडियो को जल्दी ही टाइम पे लाने की कोशिश करूंगा, अभी के लिए थोड़ा टाइम शेड्यूल हिला हुआ है, sorry for that. Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए अपना।